दोस्तों हम कोई भी financial advisor या financial expert नहीं है इस वीडियो को देखने से पहले आपको बता दे कि इस वीडियो में दे गई सारी जानकर इंटरनेट के दुरू ली गई है और यह सारी सारी हमारी person research study है इस वीडियो में sponsor content भी हो सकता है तो जो भी आप investment करें उससे पहले आपको यही सर treatment purpose clip बनाया गया है है हलो तो सबसे प्रेश वीडियो के अंदर तो सबसे पहले तो सभी लोगों को happy new year 2025 सभी लोगों का स्वागत है और इस साल आपके जितने भी wishes हैं जितने भी dreams है वो सारे की सारे फुल्फिल हो और अच्छे कासे bitcoin आप यहां पर कमा सकें तो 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 इस सा साल से मैंने यहां पर कुछ चालू करी कि पास जो मैंने लाइप कर रहा था या फिर जो मैंने अपने analytics में देखा YouTube Studio के अंदर वहां पर मुझे बता पड़ी कि बहुत सारे जो परसंसे वह इस फील्ट के नदर नए जूट रहे हैं कुछ ऐसे परसंसे जो कि शाहत फॉस्ट दोस्तों हम लोग बात करने वाले है technical analysis versus fundamental analysis के बार में कि आकरिकार ये दोनों क्या है कौन से इसमें से काम करता है कौन सा काम नहीं करता है और आकरिकार हम लोगों को कौन सी चीज को हाँ पर use करना चाहिए तो यह basically सारी चीज है इसमें होने वाली है तो दोस्तों वीडियो क आप कोहां पर तीन भेने का premium subscription मिल रहा है जहां पर कि आपको Binance और Bitmax दोनों की calls और पर मिलते हैं तो अगर अपी तक आपने नहीं लिया तो आप उसे contact कर लिए इस mail id pixel.com के उपर या फिर हम उसे contact कर सकते है अट direct crypto world जो कि मेरा telegram का username में और साथी साथ अगर आप लोगों क आपको एक बार पर पे करने में problem हो रही है तो मैंना आप लोगों के लिए part payment भी on कर दिया है तो वो जो भी information है वो आप मुझे mail पर या फिर telegram के उपर जाके पूछ सकते हैं तो अब दोस्तों हम लोग आते हैं अपने इस point के उपर कि आखिरकार यह fundamental analysis और technical analysis होता क्या है fundamental analysis की तोस्तों अगर बात करी जाए तो यह company का एक background होता है कि company आखिरकार क्या कर रही है या फिर जो भी product आपके पास है उसका fundamentally चीज़े क्या है like जैसे आप एक एक company की बात करता हूँ तो आप suppose कर वह कि company है जो कि साबुन बेचना जाती है तो अब उसको जब साबुन बेचना है तो उसकी fundamentals क्या होने चाहिए पहला तो उसका product बहुत अच्छा होना चाहिए जो कि marketing आउट strength कर सके और जो पाकी competitors है उनसे थोड़ा सा age वहाँ पर मिल जाए जो चाहिए वो किसी भी way में हो दूसरा उनकी जो marketing team है वो अच्छी होना चाहिए जिससे कि उनको पता रहे कि हाँ हमने जो persons को hire करा है वो एक expert बढ़ना है या फिर वो हमने sales को boost करेगा इससे कि हमारी company का turnover या पर बढ़ने वाला है और इसी के साथ हमारा management अच्छा होना चाहिए ताकि अगर कोई भी order हमा fundamental analysis के अंदर covered होती है तो उसी तरह किसे जब हम crypto की बात करते हैं या फिर stocks की बात करते हैं तो यहां पर जो fundamental होते हैं वो यह होते हैं कि अगर आपने कोई coin purchase करना है तो वो coin क्या कर रहा है उसका main net गवाने वाला है future events क्या है कितनी partnerships होंगी यह सारी चीज़े हमें वापर दे होनेगी और बहुत सारे लोग जब इस coin में आएंगे तो अगर मैं इसमें invest करता हूं तो मेरा भी profit यहां पर कुछ ना कुछ हो जाएगा तो यह सारी चीज़े मिला कि हम लोगों को देखना होता और यहां पर हमको fundamental help करता है plus fundamentals में कुछ चीज़े और आती हैं जैसे की newses हो यहां पर आपके कुछ events हो गए जो की बीच बीच में आते रहते हैं तो वह newses और इवेंट्स हमको यह बता थे कि अच्छा है यह जो company है यहां पर कुछ ना कुछ काम कर रही है इनके कुछ अच्छी newses है या बुरी newses है और इससे जो coin है यह जो company है यह जो भी stocks है उसके उ वह सारी सी होते हैं जो कि fundamentally हैं पर कबर होती हैं तो अगर आपको किसी coin को एक long term perspective से लेना हो कि हां में यह coin को 6-3 मिना hold करूँगा या फिर हम trading में भी जा रहे हैं तो भी हमें fundamentals थोड़ा सा देखके जाना होगा छोटे-छोटे fundamentals हमको देखना है कि अच्छा हमें trading करना है तो क्या इसका आगे future हो पाएगा कि नहीं कि कोई shit coin निकल जाए तो छोटे से fundamentals है कि हम उस coin में जा सकते हैं और यह decision कर सकते कि हाँ इस coin में हम या तो trade करेंगी और अगर इन्वेस्ट करना है तो फिर हमें धोला से जादा उसका fundamentals वापे देखना पड़ता है महीं पिर दोस्तों कितने हैं बोलूगा कि भाई यह साबू उससे लेलो क्या मैं उसको 5 रुपे बोल दूगा कि यह साबू की कि मत पांच रहें क्या मैं उसको 5 रुपे बोल दूगा या एक रूपे बोलूँगा तो यहां पर जो होता ना overvaluation और undervaluation इसकी सारी बाते हाँ पर आती है कि आखिरक है ऐसा तो नहीं कि वो जो कोईन है वो एक डाउन ट्रेंड में हो और हम उस कोईन के अंदर घुज जाए उसके वो और नीचे चले जाए तो हम लोगों को ट्रेडिंग कर रहे हो तो बॉटम पर पकड़ने के कोई जूरत नहीं है आप भरे उसकों को एक लाग रुपे का खरी होगी है तो यह सिंपल सी एकोई से होते हैं कि असटव में यह को आपे स Candid Invest को घक्राइब होता है थो पूरा गोड़ा का अफिस प्रावभा टेकनिकल वाटमेंटल का था आप समझ गहें होगे कुछ वाल्ट हो तो मुझे आक आघुमीमी में बता सकते हो ताकि आपको उमय और जasında क्लियरटी यहां पे देह सको आज Anda laughs सुपेशा है और पर शॉक से पस् JUंकल Girls नहीं होगी तो प्रीज वीडियो को लाइक करेगा लिए की अब टो इनकार पोरी वह बाष्क impacted देह сकेश्थ और पूरे विल को पिंचेशा दो प्रम आपक करेख änd ळाल You